नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर प्रभात कुमार सिंह अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को एक बन रहे घर में बनाया जा रहा एक बहुत ही सुंदर सा खिड़की का डिज़ाइन दिखाने वाला हूं। अगर आप भी अपने लिए घर बना रहे हो या फिर घर बनाने का प्लानिंग कर रहे हो तो इस खिड़की का डिज़ाइन को देखिए, ये खिड़की आपका घर का लुक को कई गुना तक बढ़ा सकता है। देखते हैं कि कैसे बनाया गया है। इसके सबसे नीचे वाला पार्ट का तो आप देख सकते हो कि ग्राउंड लेवल से, मतलब जो हमारा घर का ग्राउंड लेवल है जिसे हम लोग प्लिंथ लेवल बोलते हैं, वहाँ से तीन फीट ऊंचा में बाईस इंची बाहर छज्जा को निकालते हुए कुछ इस तरीक़ा से design यहाँ पे बनाया गया है। लेकिन इसके साथ साथ आप इसके दोनों साइड से देखोगे तो कुछ अलग टाइप के यहाँ पे करने का कोशिश है वो किया जा रहा है। ये पार्ट जो आप देख रहे हो जो साइड में निकाला गया है नीचे की तरफ, ये आप उधर का बात कर लो या फिर इधर का बात कर लो, तो यहाँ पे तो आप देख रहे हो कि इसे गोलनुमा design बनाया गया है। सेम इसी साइज में आपको ये पार्ट जो आप देख रहे हो उधर भी बनाना है, तभी जाके आपका जो घर का लुक है, जो खिड़की का लुक है, वो नीचे से सुंदर बन पाएगा। ऊपर भी मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीक़ा से बनाया गया है। ऊपर वाला हिस्सा और नीचे वाला हिस्सा को जोड़ने के लिए चार इंची डाया का जो पाइप आता है, पीवीसी पाइप, उसके द्वारा दो सर्कुलर शेप का कॉलम भी यहाँ पे बनाया गया है, ताकि ये जो है नीचे वाला पार्ट और जो खिड़की के ऊपर वाला पार्ट है इसको जोड़े रखे, उसके साथ साथ जो ऊपर वाला लोड है वो नीचे आए और दोनों मिला के एक अच्छा सा कॉम्बिनेशन आपको दे पाए। सबसे ऊपर वाला हिस्सा का बात कर ली जाए तो स्लोप design, और यहाँ पे आप देख सकते हो कि Arc शेप का इस्तेमाल यहाँ पे किया गया है। उसके साथ साथ Arc शेप और स्लोप design को जोड़ने के लिए आप देखोगे तो कुछ इस तरीके का कटिंग design भी बनाया गया है। एक पट्टी design आपको मिलता है जहाँ पे आप डिफरेंट कलर का उपयोग करते हुए, अलग-अलग कलर का उपयोग करते हुए इसका लुक को बढ़ा सकते हो। अगर इसका लुक में और भी आप इजाफा चाहते हो तो ऊपर वाला हिस्सा में आप जो छप्पर आता है जिसे हम लोग क्ले रोप बोलते हैं उसे लगा सकते हो और इसका लुक को साइड से भी आप बढ़ा सकते हो। तो देख लीजिए कुछ इस तरीक़ा से इसका बनावट है। और इसका साइज़ का बात कर ली जाए तो चार फीट हाइट, उसके साथ साथ साढ़े तीन फीट इसका चौड़ाई रखा गया है। उसके साथ साथ एक्स्ट्रा इसके ऊपर में Arc शेप का भी प्रयोग यहाँ पे किया गया है। लकड़ी का आप देख सकते हो यहाँ पे जो फ्रेम है, window फ्रेम, उसे लगाया गया है। ऊपर में Arc शेप के साथ है जहाँ पे ग्लास का प्रयोग किया जाएगा। नीचे में आपको तीन पल्ला देखने को मिल जाएंगे। तो इस तरीक़ा से इस खिड़की को बनाया जा रहा है। जब इसके ऊपर ग्लास वाला window लगाया जाएगा और डिफरेंट कलर का उपयोग करते हुए सुंदर ढंग से इसे पेंट किया जाएगा पुट्टी के बाद, तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको आने वाला दिन में देखने को मिलने वाले हैं। अगर आपको ये खिड़की design पसंद है तो अपने मिस्त्री के द्वारा इस वीडियो को दिखाएंगे मिस्त्री को, तो आसानी के साथ आपके लिए इस खिड़की को बना दें। नीचे वाला हिस्सा का बात कर लिया जाए तो इससे बाईस इंची बाहर निकाला गया है, जिसे हम लोग सील लेवल पे आप बोल सकते हो कि छज्जा टाइप का जो नीचे हिस्सा में बनाया गया है उसको बाईस इंची के आसपास में निकाला गया है। तो देख लीजिए इस खिड़की का फुल लुक। अगर आपको ये खिड़की पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आप लोग की सेवा में हमेशा रेडी रहता हूँ, फिर नया नया वीडियो लेकर आप लोग के लिए हाजिर होता रहूँगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।